देश के कानोन मंत्री किरन डिजुजु उसके बाद भारत की उपराष्ट्रपती राज्यसभा के सभापती जगदीप धन्खर के बाद भारत की राष्ट्रपती महामहीम द्रोपदी मुर्मु ने भी सुप्रीम कोट को आईना दिखाया है क्या उस आईने में सुप्रीम कोट को अपना वो चेहरा दिखाए दिया वैसे पिछड़े दिनों भी राष्ट्रपती मुर्मु ने सुप्रिम कोट के जजों से एक आग्रह किया था कि आम आदमी की भी दलीलें सुनिये, आम आदमी की भी पीडा सुनिये क्योंकि वो सुप्रिम कोट तो कहुंच नहीं पाता अब जारखंड हाई कोट के एक उदगाटन समारों में भारत की राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मु ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जस्टिस डीवाई चंदरचूर के सामने में जो बात रखी चंदरचूर का चेहरा पूरा संद रह गया चुकि भारत की महा महीम थी देश की राष्ट्रपती, तीनों सेना की प्रमुक और भारत की सुप्रीम समयधानिक प्रमुक राष्ट्रपती मुर्मु ने जो इशारा किया जरा उसे एक बार सुन तो लीजिए मैं आज इसलिए यहां कहना चाहती हूँ कि यहां Chief Justice of India, Chief Justice of Jharkand High Court और बहुत सारे जर्जेस सुप्रीम कोट के, High Court के, आड़ोकेट्स, लॉयार्स, बहुत सारे बिद्वान व्यक्ति यहां बेठे हैं बहुत सारे केसेस, High Court में फैनाल होता है, बहुत सारे केसेस सुप्रीम कोट में, भडिक लेके जाते हैं जो केस जिनके फेवर में हैं, जो पोजेटिव हैं, और नाचते हैं, गाते हैं पांच सल के बाद, दोस्ता सल के बाद, विस सल के बाद, चलिए देर हैं लेकिन अंधेर हैं नहीं, इसलिए वो खूस होते हैं लेकिन उनका खूस ही कुछ दिन में ही ओ गाय हो जाता है, क्योंकि जिसके लिए ओ खूस होते थे, ओ उनको मिलता नहीं जिसके लिए इतने दिनों से समय, रुपिया बर्बात किये, कितने रात नहीं सोये, इंतिजार में ओ आज मिला, इसलिए ओ खूसी हैं लेकिन कुछ दिन के बाद, जो ओ खूसी, अक्च्छल खूस में, तॉनबर्ट नहीं होता, तो ओ फिर दुखी हो जाते हैं मैं एक छोटी सी गाव में से आई हूँ, वहां एक छोटी सी मेंबर में थी, फेमिली कांसिलिंग सेंटर के हम क्या करते थे, कुछ cases final होने के बाद हम revisit करते थे, ओ जो case हम final किये, अक्च्छली ओ ठीक ठाक है की नहीं, ओ फेमिली, ओ कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, ठीक ठाक है, मुझे पता नहीं यह जो provision है की नहीं, बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं, अपने भडिक लेके आते हैं, मेडम मुए तो case तो जीत किया, लेकिन मुझे जो मिलना चाहिए, जो justice मिलना चाहिए, मुझे नहीं मिल रहा है, मुझे पता नहीं, उसका कुछ रास्ता है की नहीं, मैं अभी चंद उन्होंने बोले, content case कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को पता नहीं, content case करने के बाद, फिर, फिर सुरू से मुझे फिर, ओही दोहना पड़ेगा, ओही मुझे से, फिर 20 सल जाना पड़ेगा, फिर 7 साल मुझे इंतिजार करना पड़ेगा, फिर मुझे 10 सल इंतिजार करना पड़ेगा, मुझे पता नहीं, उसका कुछ राष्ता है कि नहीं। आप सोब जोजेस बेचे हैं, Chief Justice of India बेचे हैं, Chief Justice of High Court बेचे हैं, मुझे पता ने हुछ पूँकरकर कर गबम्मेंट के एक लोग मिनिस्टर बेचे हैं, उसका रास्ता मुझे लगता है, क्यूंकि मैं एक दॉमिचने लोगों से रिलेट करती हूँ, मिलती हूँ. मुझे लगता है उनको सही महिने में जिस्टिस मिलना चाहिए यह responsibility आपका है मुझे लगता है इसका राष्टा जोरूर होगा नियों हाम बनाते हैं नहीं यह तो बनाना चाहिए थोड़ा उनको तो नियाई मिलना चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोग मेरे पास में भेज़ूंगी चीफ जस्टिस अप इंडिया को मेरे पास तो पहुँच नहीं पाते हैं अभी पहले तो पहुँच पाते थे लेकिन में भेज जेदी थी और कहां गायब हो जाता था मुझे पता हैं लेकिन अभी मेरे पस जो है मैं ज़रूर आपके पस बेजूंगा। मुझे लगता है उनको अक्ट्वाल खुशी मिलना चाहिए, अक्ट्वाल न्याए मिलना चाहिए, जाया तो कहां जाया। Chief Justice of India या Supreme Court के बाद और कोई तो per side नहीं है। मैं इसी के साथ, my best wishes will be with you in all your endeavors. Thank you, जाय हीन, जाय भारत, जाय जाय जाया। जी, भारत की राष्ट्रपती द्रौपती बुर्वो ने बरी बिनम्रता से कहा कि हमारे पास बहुत कुछ आता है। हमारे पास बहुत सारे निवेदन आते हैं और ये पीराम आदमी की होती है कि कब हमें न्याय मिलेगा। कई बार निर्दोष लोग अदालत की का चक्कर काटते रहता है, मान हानी के मामले में टकराते रहता है और पूरी जिंदगी उसकी बरबाद हो जाती है। दरसल महामहीम राष्ट्रपती जी ने CGI को जो संदेश दिया उसकी जब बारीकी को आप समझेंगे तो वो यही कहना चाह रही हैं कि आप बिलोट सिब्बल जैसे लोगों की दलीलों पर तो तुरंत अदालत लगा लेते हैं। आम आदमी का क्या होगा। दरसल अकसर हम इस मुद्धे को तो उठाते थे कि इस देश में सिब्बल और सिंग्वी जैसे लोग अपने क्लाइंट को बड़ी राहा दिला दिला देते हैं। रेड कार्पेट बिट जाता है। लेकिन आम आदमी का क्या होगा। कब तक इस दे सेठों और राजनितिक प्रभुत वालों के लिए रेड कार्पेट बिछाएगी। उमीद की जाने चाहिए कि जो आइना सुप्रीम कोड को भारत की महा महीम ने दिखाया है। उसमें उन्हें अपनी तस्वीर दिखी होगी। बहुत बहुत धन्यवादा।